पस्वागत है आज के और एक नए वीडियो में तो आज का पहला सवाल है जूटे भईश वक्तों को कैसे पहिचानोगे आप्शन नमबर एक है उनके बोलने से आप्शन नमबर दो है उनके फलू से और आप्शन नमबर तीन है उनके चाल चलन से और आप्शन नमबर चाहर है उनको देखे के तो यहाँ पर आपका समयावी स्टार्ट हो चुका है तो हमें जल चल जल उसका कमेट बॉक्स में अंसर लिख देना है तो यहाँ पर आपका समयावी समाप्त हो चुका है और उसका सही अंसर है option number 2 उनके फलो से तो बढ़ता है हमारे अगले सवाल के और तो हमारा अगला सवाल है जब येशु नाव में बैटा था तब बड़ा सा तुफान आया तब येशु क्या कर रहा था option number 1 है बैटा था option number 2 प्राथना कर रहा था option number 3 सो रहा था option number 4 है इनमें से कोई ने तो यहाँ पर आभी आपका समय स्टार्ट होता है तो यहाँ पर आपका समय अभी समावत हो चुका है और उसका सही अंसर है option number 3 सो रहा था तो बढ़ते हैं हमारे अगली सवाल के और तो हमारा अगला सवाल है येशु ने उनका विश्वास देखकर उस लकवे के रोगी को क्या कहा option number 1 है विश्वास कर option number 2 है तू अपने घर जा option number 3 है तेरे पाप क्षमा होए और option number 4 है तू चंगा हो गया है तो यहाँ पर आभी आपका समय स्टार्ट होता है तो फाइनल आपका समय यहाँ पर समाप्त हो चुका है और उसका सही अंसर है option number 3 तेरे पाप शमा होए है तो बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल के और जो जो पेट अच्छा फल नहीं देता उसे क्या किया जाएगा option number 1 है काटा जाएगा option number 2 है उनकी देखवाल करेंगे option number 3 है उसे बचाएंगे और option number 4 है उसको साफ करेंगे तो यहाँ पर आपका समय स्टार्ट होता है तो जल्द से जल्द हमें comment box में उसका अंसर लिग दिना है तो finally आपका समय अभी समाप्त हो चुका है और उसका सही आंसर है option number 1 काटा जाएगा तो बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल के और तो देखते हैं हमारा अगला सवाल तो हमारा अगला सवाल है जो मुझे हे प्रभू हे प्रभू कहता है उनमें से हर एक का कहा प्रवेश न होगा option number 1 है प्रत्विपर option number 2 स्वार्ग के राज्य में option number 3 नरक में और option number 4 इनमें से कोई नहीं तो यहाँ पर आपका समय स्टार्ट होता है तो फाइनलि आपका समय यहाँ पर समाब थुचिका है और उसका सही अंसर है option number 2 स्वार्ग के राज्य में तो बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल के और तो हमारा अगला सवाल है येशू के पास आये हुए एक कोड़ी ने येशू से क्या कहा option number 1 मुझे चंगा करो option number 2 मुझे माफ करो option number 3 मुझे जाने दो option number 4 है मुझे शुद्ध करो तो यहाँ पर आपका समय अभी स्टार्ट हो चुका है तो फाइनल आपका समय यहाँ पर समाप्थ हो चुका है और उसका सही आंसर है option number 4 मुझे शुद्ध करो तो आज के लिए बस इतना ही हमारे आई से और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में